Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी INDIALPENALCODE 1860 Section 354B के बारे में। Section 354 और Section 354A के बारे में मैं पहले ही आपको इससे पहले वाली वीडियो में बता चुकी हूँ, आप चाहे तो उन वीडियोस को पहले देख सकते हैं। तो आज बात करेंगे Section 354B के बारे में। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज बात करेंगे Section 354B के बारे में। तो ये भी एक ऐसी धारा है जो लड़कियों या महिलाओं की रक्षा के लिए बनाई गई है। IPC Section 354 और उसके जो सब सेक्शन है 354A, 354B, 354C and 354D, ये सभी महिलाओं या लड़कियों की रक्षा के लिए बनाए गए हैं। जैसे कि Section 354 Assault or criminal force to women with intent to outrage her modesty, यानी कि जब किसी महिला या लड़की पर उसकी लज्जा को भंग करने के लिए हमला किया जाता है तो तब ये Section 354 लगाया जाता है। और Section 354A mean sexual harassment section तब लगाया जाता है जब किसी लड़की या महिला के साथ कोई भी अभद्र भाषा का यूज़ किया जाता है या फिर उससे किसी भी तरह की अश्लील चीज़ों की डिमांड की जाती है। तो अगर कोई ऐसा करता है तो ये माना जाएगा कि उसने Section 354A का क्राइम किया है। तो अब बात करते हैं Section 354B क्या है। Section 354B means assault or use of criminal force with intent to disrobe, यानी कि जब कोई पर्सन किसी महिला या लड़की पर उसके कपड़े उतारने के पर्पस से उस पे हमला कर देता है, यानी कि उस महिला पे आपराधिक बल का यूज़ करता है, तो ये माना जाता है कि उस पर्सन ने IPC Section 354B का क्राइम किया है। इस सेक्शन में किसी भी लड़की या महिला के कपड़े को टच करना या कोशिश करना गलत इंटेंशन से उसे छूने की, तो उसे क्राइम माना गया है। ये अपराध समझौता योग्य नहीं है और ये एक कॉग्निजेबल ऑफेंस है और उसकी जो सुनवाई किसी मैजिस्ट्रेट के द्वारा की जा सकती है। और Section 354B की अगर मैं पनिशमेंट की बात करूं तो इसमें 3 साल की सज़ा रखी गई है, जिसे कि ज़रूरत पड़ने पे 10 साल तक बढ़ाया भी जा सकता है। और साथ ही इसमें फ़ाइन भी लगाया जा सकता है या फिर सज़ा और फ़ाइन दोनों भी लगाए जा सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है IPC Section 354B के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने डाउट आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So thank you so much.